हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Class7 Test Paper 7 solve करेंगे। अगर आपने एक्सरसाइज के क्वेश्चन अच्छी तरह से सॉल्व किए हैं तो आप टेस्ट पेपर को भी इजीली सॉल्व कर लेंगे। स्टूडेंट्स, मैंने Class7 की Chapter 7 तक और Chapter 13 एंड 14 की सभी एक्सरसाइज की वीडियो अपलोड कर दी है। उन सब का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और आप प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं। स्टूडेंट्स, टेस्ट पेपर 7 में फोर पार्ट है, ए बी सी डी। ठीक है, हम पार्ट ए सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन 1 है इवेल्युएट x की पावर 3 प्लस y की पावर 3 प्लस z की power 3 minus three x y z when x minus two y minus one and z equal to three दिया हुआ है। स्टूडेंट्स, तो हमने क्या करना है, इस क्वेश्चन में हमने एवेल्युएट करना है, तो जहाँ जो वैल्यू दी है वो हम पुट कर देंगे। जैसे ये क्वेश्चन है x की पावर 3, तो यहाँ पर वैल्यू क्या है x की माइनस टू, तो माइनस टू की पावर 3 प्लस y की क्या वैल्यू है माइनस वन, तो यहाँ पर माइनस वन आ जाएगा। ठीक है, प्लस z की वैल्यू क्या है 3, 3 की पावर 3 माइनस अब 3 मल्टीप्लाई x की वैल्यू माइनस टू, y की माइनस वन और z की 3। अब हम उनको मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस टू को 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करें तो कितना आएगा, जैसे ये है हमारे पास minus two multiply minus two multiply minus two, तो स्टूडेंट्स ये टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट आएगा। अब साइन कौन सा आएगा, एक तो ये तरीका है कि अगर ऑड नंबर है तो साइन माइनस का आएगा, ठीक है, अगर इवन नंबर है तो प्लस का आएगा। ये आपने हमने किया भी था पीछे चैप्टर में। तो इसमें देखो माइनस माइनस प्लस हो गया, अब प्लस माइनस माइनस आ गया, तो हमारा आंसर क्या है माइनस एट। उसी तरह यहाँ पर है प्लस रख देते हैं, अब माइनस वन को थ्री टाइम्स करोगे तो माइनस वन ही आएगा आपका। अब प्लस थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन आया, थ्री को थ्री टाइम्स किया तो ट्वेंटी सेवन आया। अब यहाँ पर करते हैं, देखो थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स वन ज़ा सिक्स और सिक्स थ्री ज़ा एटीन, एटीन लिख दिया। अब साइन वन टू थ्री मतलब थ्री टाइम माइनस का साइन है, देखो माइनस माइनस प्लस हो गया, प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ पर माइनस का साइन आया। ठीक है, अब जो माइनस वाले उनको अलग से ऐड कर लेते हैं। पहले ब्रैकेट सॉल्व करनी है, माइनस एट, अब प्लस माइनस माइनस वन आ गया, और माइनस एटीन को आप इधर लिख दो प्लस ट्वेंटी सेवन। अब eighteen plus one nineteen, nineteen plus eight twenty seven, sign कौन सा आया माइनस का, तो ये प्लस माइनस ट्वेंटी कट गया आपस में, तो आंसर क्या आ गया ज़ीरो, तो इसका आंसर आया हमारे पास ज़ीरो। अब स्टूडेंट्स क्वेश्चन 2 में क्या है, write the coefficient of x in each of the following. जैसे क्वेश्चन 1 है हमारे पास माइनस फाइव एक्स वाई, ठीक है ना। अब स्टूडेंट्स एक्स का कोएफिशिएंट कौन सा है, हमने एक्स को किससे मल्टीप्लाई किया है, हमने किया है minus five y multiply x, minus five y से किया है तभी हमारे पास माइनस फाइव एक्स वाई आया है ना। तो हम यहाँ पर लिखेंगे को coefficient of x is minus five y, right. अब आ, इसी तरह क्वेश्चन टू है, इसका क्या है, टू एक्स की एक्स वाई की पावर टू जेड, ठीक है। अब इसको किससे किया हमने, टू वाई की पावर टू जेड को हमने एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो कोएफिशिएंट क्या आ जाएगा, coefficient of x is two y की power two z. Third question part three, sorry part three है, minus three upon two a b x, तो कितना आया minus three upon two a b multiply x, तो coefficient of x is minus three upon two a b, ठीक है। अब क्वेश्चन थ्री है हमारे पास, क्वेश्चन थ्री, सब्ट्रैक्ट एक्स की power two plus minus two x y plus y की power two minus four from इस नंबर से हमने करना है। स्टूडेंट जब सब्ट्रैक्ट इसको हमने इससे करना है तो सबसे पहले हम इसको लिखेंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन एक मिनट इसको ऐसे कर लेते हैं, ठीक है। मैं क्वेश्चन नहीं उतार रही हूँ, मैं सिर्फ सीधा आगे सॉल्व कर रहे हैं इसको। थर्ड क्या है, four x y minus five x square minus y square plus six. अब हमने माइनस करना है, सब्ट्रैक्ट करना है तो माइनस का साइन आएगा, तो यहाँ पर हम ब्रैकेट लिखेंगे। अब हम इसको फर्स्ट वाला टर्म लिख देंगे यहाँ पर, प्लस वाई की पावर फाइव वाई की पावर टू माइनस फोर। अब यहाँ पर माइनस का साइन है तो आगे जो है साइन चेंज हो जाएंगे, four x y minus five x square minus y की power two plus six minus x square, यहाँ पर प्लस आ जाएगा two x y minus five y square plus four. अब हम जो सेम है उनको एक साथ कर लेते हैं, फोर एक्स वाई आ गया यहाँ पर प्लस टू एक्स वाई, उसके बाद minus five x square minus x square, उसके बाद minus y square minus five y square plus six plus four. अब इनको ये ऐड हो जाएगा four plus two six x y. अब यहाँ पर दोनों डिजिट के साथ माइनस का साइन है तो minus minus plus, oh sorry plus करेंगे, साइन माइनस का आएगा सिक्स एक्स की पावर टू। अब यहाँ पर भी माइनस माइनस प्लस करेंगे पर साइन माइनस का सिक्स वाई की पावर टू प्लस और सिक्स प्लस फोर कितना आ जाएगा टेन।
अब क्वेश्चन फोर क्या है हमारे पास, how much less is x की power two minus two x y plus three y की पावर टू देन, मतलब कि जो ये है इससे कितना लेस है, कितना कम है, ठीक है, इससे लेस है, तो हम क्या करेंगे, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। तो पहले हम ये लिखेंगे टू एक्स की power two minus three Y की power two plus x Y. अब हमने लेस निकालना है तो माइनस करेंगे, ठीक है, एक्स की power two minus two x y plus three की वाई की पावर टू। अब यहाँ पर साइन चेंज हो जाएगा, टू एक्स की power two minus three Y की power two plus x Y. अब ये minus x square plus two x y minus three y square. अब सेम एक साइड कर लेते हैं, two x square minus x square फिर minus three y two minus three y two plus x y plus two x y. अब टू यहाँ पर प्लस माइनस माइनस करेंगे पर साइन प्लस का होगा क्योंकि two is bigger number, two में से वन लेस किया वन एक्स की पावर टू। अब यहाँ माइनस माइनस प्लस करेंगे, साइन माइनस करेगा, three plus three six Y की पावर टू प्लस यहाँ पर ऐड करना है वन प्लस टू थ्री, तो हमारा आंसर क्या आ गया, एक्स की पावर माइनस एक्स की power two minus six y square plus three x y. अब स्टूडेंट्स क्वेश्चन फिफ्थ है हमारा, फाइंड द प्रोडक्ट। हमने इनको मल्टीप्लाई करना है, तो क्या करते हैं स्टूडेंट, जो हमारे ये कांस्टेंट है इनको हम अलग से लिख लेते हैं। देखो यहाँ पर है थ्री अपॉन फाइव, ऐसे किया था ना हमने, multiply minus twenty five upon twelve multiply minus eight. अब ए की, अब हम पावर्स को ऐड कर देंगे, इसका मतलब मल्टीप्लाई का साइन है यहाँ पर। ए की पावर क्या है यहाँ पर, यहाँ पर वन है, यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर ए की पावर ही नहीं है, वन प्लस थ्री फोर आ गया। अब मल्टीप्लाई यहाँ पर बी की one plus two three plus three six, B की पावर सिक्स आ गया, मल्टीप्लाई। अब सी का, सी के थ्री, यहाँ पर कोई सी की पावर नहीं, यहाँ पर वन, सी की पावर फोर आ गया। अब इनको सॉल्व कर लेते हैं, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, माइनस से माइनस कट गया, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, फोर टू ज़ा एट। तो अब इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो फाइव टेन टू ज़ा टेन, ए की पावर फोर, बी की पावर सिक्स, सी की पावर फोर। अब क्वेश्चन सिक्स है सिंप्लीफाई। स्टूडेंट्स हमने इनको सिंप्लीफाई करना है। अब ये देखो यहाँ पर दो ब्रैकेट्स के बीच में कोई साइन नहीं है तो इसका मतलब मल्टीप्लाई करना है इनको, फिर यहाँ पर प्लस का है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, फिर उसके इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई करके आपस में फिर हम इसको सॉल्व करते हैं। इसको करते हैं हम, ये मैंने लिख लिया है। पहले थ्री ए को करेंगे टू ए माइनस थ्री से plus four two A minus three plus यहाँ पर कितना आ जाएगा five A, A plus two minus four A plus two.
अब मल्टीप्लाई किया, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स ए की पावर टू माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन ए, यहाँ पर प्लस फोर टू ज़ा एट ए, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, माइनस ट्वेल्व आएगा, plus minus minus, plus five A की पावर टू, यहाँ पर plus ten A minus four A और फोर टू ज़ा माइनस एट। अब हम एक साथ कर लेते हैं जो सेम टर्म है, सिक्स ए की power two plus five A square minus nine A plus eight A plus ten A minus four A और यहाँ पर माइनस ट्वेल्व माइनस एट। अब इनको सॉल्व करते हैं, six plus five eleven A की पावर टू। अब यहाँ पर है जो सेम है उनको ऐड कर लो, या तो यहीं पर कर लो, जैसे माइनस नाइन माइनस फोर कितना आया हमारे पास, माइनस थर्टीन आ गया, क्योंकि माइनस माइनस इनको हम ऐड करेंगे, ठीक है, माइनस थर्टीन और एट प्लस टेन एटीन। अब एटीन ये प्लस का है, अब साइन यहाँ पर प्लस का आ जाएगा क्योंकि एटीन बिगर नंबर है, और एटीन में से थर्टीन लेस किया हमारे पास आ गया फाइव, फाइव ए आ गया। अब यहाँ पर माइनस माइनस प्लस करेंगे साइन माइनस का, ट्वेल्व प्लस एट ट्वेंटी, तो ये हमारा आंसर आ गया। क्वेश्चन सेवन, अब स्टूडेंट्स ये सॉल्व कर लेना करना है, इसको मैं लिख लेती हूँ। क्वेश्चन सेवन को सॉल्व करना है, तो जो पहले x के टर्म है उनको एक साइड ले आते हैं। यहाँ पर है three x upon ten plus two x upon five, यहाँ पर प्लस है, ये minus seven x upon twenty five plus sorry equal to twenty nine upon twenty five. अब हम इनका एलसीएम निकाल लेते हैं, टेन फाइव और ट्वेंटी फाइव का, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो कितना आया, फाइव टू ज़ा टेन, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, तो हमारा एलसीएम क्या आ गया फिफ्टी। अब फिफ्टी को टेन से डिवाइड किया तो आया फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एक्स प्लस फाइव को फिफ्टी से डिवाइड किया तो टेन, टेन टू ज़ा ट्वेंटी एक्स माइनस यहाँ पर ट्वेंटी फिफ्टी को ट्वेंटी फाइव से किया टू आया, टू को सेवन से मल्टीप्लाई किया fourteen x equal to twenty nine upon twenty five. अब इसको सॉल्व कर देते हैं। अब ये फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी कितना है हमारे पास, थर्टी फाइव, और थर्टी फाइव में से हमने फोर्टीन को लेस किया तो फाइव में से फोर लेस किया वन, थ्री में से वन लेस किया टू, तो हमारे पास आ गया twenty one upon fifty x equal to twenty nine upon twenty five. या तो स्टूडेंट्स आप इसको ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, या x की जो टर्म है यहाँ आकर आप उसको रेसिप्रोकल कर दो, ठीक है ना, फिफ्टी अपॉन ट्वेंटी वन। अब ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी, अब ये किसी पे नहीं कट रहा, तो ट्वेंटी नाइन टू ज़ा कितना आया फिफ्टी एट अपॉन ट्वेंटी वन, तो हमारा आंसर आ गया fifty eight upon twenty one. अब हम करेंगे question number eight. Question eight को भी ये मैं उतार लेती हूँ।
क्वेश्चन एट को भी हमने सॉल्व करना है। तो स्टूडेंट्स पहले जो एक्स की टर्म है वो एक साइड ले आएंगे हम, zero point five x plus x upon three, यहाँ पर माइनस है तो zero point two five x equal to seven. Students सबसे अच्छा तरीका ये है कि हम इनको डेसिमल को तोड़ देते हैं। ये डेसिमल हटाया तो यहाँ पर आ गया टेन और इस डेसिमल को उतार के हटाकर तो यहाँ पर आ गया हंड्रेड। अब ये किस पे कट जाएगा, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है। अब हमारे पास आ गया one upon two x plus x upon three minus one upon four equal to seven, ये एक्स है, ठीक है ना। अब इनका एलसीएम निकाला तो हमारे पास कितना आ गया, जैसे टू टू ज़ा फोर, ठीक है ना, तो कितना आ जाएगा इसका एलसीएम, ट्वेल्व आ जाएगा। ये इसको निकाल लेते हैं हम यहाँ पर, two three four, to one ज़ा टू, थ्री, टू टू ज़ा फोर, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। अब टू को सिक्स डिवाइड किया तो सिक्स आया, सिक्स एक्स आ गया। थ्री को डिवाइड किया तो फोर एक्स आ गया और फोर को डिवाइड किया तो थ्री एक्स आ गया, इक्वल टू सेवन। अब सिक्स प्लस फोर टेन, ये ऐड कर दिया और टेन में से थ्री लेस किया तो हमारे पास आ गया seven upon twelve x equal to seven. अब एक्स की वैल्यू निकालनी है तो आ जाएगा यहाँ पर रेसिप्रोकल हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन सेवन, तो सेवन से सेवन कट गया तो हमारी वैल्यू क्या आ गई, एक्स की वैल्यू ट्वेल्व आ गई। अब इस तरह हम क्वेश्चन नाइन है, क्वेश्चन नाइन है the sum of two, question nine, the sum of two consecutive odd number is sixty eight, ठीक है। फाइंड द नंबर्स, हमने नंबर निकालना है। अब कंसेक्यूटिव ऑड नंबर्स बोला है, ऑड नंबर कौन से होते हैं, वन थ्री फाइव सेवन, ठीक है। अगर हम एक नंबर को सपोज एक्स मान लेते हैं, लेट वन नंबर एक्स, ठीक है ना, तो अदर नंबर क्या होगा, ठीक है ना, अदर नंबर में क्या होगा कि अगर हम जैसे हमारे पास वन है, x plus two, two add करेंगे, वन प्लस टू तभी थ्री आएगा, three plus two five, five plus two seven, seven plus two nine, ठीक है ना। इसी तरह हमारे ऑड नंबर आएंगे। तो हमने एक नंबर को एक्स मान लिया, दूसरे नंबर को एक्स प्लस टू मान लिया। अब इसको करते हैं according to question, x plus x plus two, दोनों नंबर का जो सम है कितना है, सिक्सटी एट आया है। तो टू एक्स सिक्सटी एट इधर आके माइनस टू हो गया, two x equal to sixty eight में से टू लेस किया तो कितना आया, sixty six, x equal to sixty six upon two, तो कितना आ गया थर्टी थ्री। तो व-, पहला नंबर है, फर्स्ट नंबर हमारे पास क्या आ गया थर्टी थ्री, और सेकेंड नंबर क्या आएगा, सेकेंड नंबर तो क्या है एक्स प्लस टू, तो थर्टी थ्री प्लस टू हमारे पास आ गया थर्टी फाइव। तो हमारे पास क्या नंबर्स आ गए thirty three and thirty five. अब क्वेश्चन टेन है, क्वेश्चन टेन को भी सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन टेन पहले रीड कर लेती हूँ। Reenu's father is thrice as old as Reenu, after twelve year he will be just twice his daughter, find their present age. अब प्रेजेंट एज को तो हम मान लेते हैं एक्स, ठीक है ना। प्रेजेंट एज ऑफ रीनू क्या है X, present age of father कितनी आ गई, वो क्या है थ्राइस है, रीनू की एज की थ्राइस है, तो इसको मल्टीप्लाई करें थ्री एक्स आ गया। तो after twelve years age of Reenu, age of Reenu will be क्या आ जाएगी एक्स प्लस ट्वेल्व। तो after twelve year age of father will be three x plus twelve, ठीक है। अब क्या कह रहे हैं कि after twelve he will be just twice his daughter, तो उसकी डेट ट्वेल्व ईयर्स के बाद एज क्या होगी एक्स प्लस ट्वेल्व, तो फादर की एज क्या होगी इसकी जो है ट्वाइस है, तो हम यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पर फादर की एज क्या है थ्री एक्स प्लस ट्वेल्व। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, two x plus twelve to ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री एक्स प्लस ट्वेल्व। अब हम एक्स की टर्म एक साथ कर ली, माइनस थ्री एक्स तो ट्वेल्व माइनस ट्वेंटी फोर, तो minus x equal to minus twelve आया, ट्वेंटी फोर में से ट्वेल्व लेस किया तो ट्वेल्व आया, साइन माइनस का लगेगा क्योंकि बिगर नंबर ट्वेंटी फोर है, माइनस से माइनस कट गया, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास ट्वेल्व। तो प्रेजेंट एज ऑफ रीनू क्या है twelve years, present age of Reenu आगे ट्वेल्व ईयर्स, तो प्रेजेंट एज ऑफ फादर कितनी होगी थ्री एक्स है, थ्री एक्स है तो three x three multiply twelve कितने आ गई थर्टी सिक्स ईयर्स। तो रीनू की जो प्रेजेंट एज है वो है ट्वेल्व ईयर्स और फादर की कितनी आ गई thirty six years. Part B, mark tick against the correct answer in each of the following. Students ये सारे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, तो हमने हमने आंसर निकाल के टिक करना है। जो ये इलेवन टू थर्टीन है स्टूडेंट्स, इसमें हमने एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो ये हम करते हैं। क्वेश्चन इलेवन में two x plus five upon three equal to one upon four x plus four, तो हम पहले एक्स के टर्म को एक साथ कर लेते हैं। यहाँ पर minus one upon four x आ गया, फोर ये माइनस फाइव अपॉन थ्री आ गया, इसका एलसीएम लिया four eight x minus one x, यहाँ पर थ्री लिया ट्वेल्व माइनस फाइव, तो यहाँ पर आ गया सेवन अपॉन फोर एक्स आ गया, और यहाँ पर ट्वेल्व में से फाइव लेस किया तो हमारे पास आया सेवन अपॉन थ्री। एक्स की वैल्यू निकालनी है, seven upon three multiply four upon seven, seven से कट गया तो हमारा एक्स की वैल्यू क्या आ गई फोर अपॉन थ्री। तो ये कौन सी ऑप्शन में है, ये है four upon three D option में है। तो इलेवेंथ का जो करेक्ट ऑप्शन क्या है, डी है। ठीक है, इसी तरह अब हम सेकंड ट्वेल्व क्वेश्चन को भी कर लेते हैं। अब स्टूडेंट इसमें क्या करना है, एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो टू थ्री ज़ा सिक्स, यहाँ पर आ गया three x minus two x equal to five, तो थ्री तो कितना आ गया यहाँ पर, थ्री में से टू लेस किया तो यहाँ पर आ गया one upon six x equal to five, x equal to five, और यहाँ पर रेसिप्रोकल हो गया तो सिक्स आ गया, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई थर्टी। तो ये कौन से ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में है थर्टी। तो ट्वेल्थ की करेक्ट ऑप्शन होगी डी। अब क्वेश्चन थर्टीन, इसमें भी एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो ये एक्स के टर्म इधर ले आएंगे, x minus two upon three, यहाँ पर माइनस, यहाँ पर आ जाएगा two x minus one upon three bracket में और इक्वल टू माइनस वन। तो यहाँ पर x minus two upon three, यहाँ पर क्या है माइनस टू एक्स, तो यहाँ पर प्लस वन अपॉन थ्री, ठीक है, माइनस वन। अब हम इनको एक साथ कर लेते हैं, जो इनका तो एलसीएम थ्री आएगा, तो x की जो एक साथ कर लेते हैं, x upon minus two x, ठीक है, और minus two plus one upon three equal to minus one. अब यहाँ पर टू में से x लेस किया तो माइनस वन एक्स आ गया, और यहाँ पर टू में से वन लेस किया तो माइनस वन आ गया, अपॉन थ्री मल्टीप्लाई और इक्वल टू माइनस वन। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो minus one x minus one, अब थ्री को वन माइनस वन से मल्टीप्लाई किया तो माइनस थ्री आ गया। अब minus x equal to minus three, ये माइनस वन है तो यहाँ आकर प्लस वन हो गया, तो minus x equal to minus two, minus minus cut गया तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई टू। तो थर्टीन जो इसकी वैल्यू क्या है टू जो है ए ऑप्शन में है, तो थर्टीन का जो करेक्ट ऑप्शन क्या है टू है। अब स्टूडेंट्स क्वेश्चन फोर्टीन कर लेते हैं। फोर्टीन में क्या है, a number when multiply by four is increased by fifty four, the number is. तो स्टूडेंट्स इसमें क्या है कि नंबर को हमने एक्स मान लिया, तो उसको जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो फोर से, तो हमारा फोर एक्स आया इक्वल टू, तो वो कहते हैं कि जो ये नंबर है यही इंक्रीज बाय फिफ्टी फोर हो जाता है, तो एक्स प्लस फिफ्टी फोर आ गया। अब इसको सॉल्व करते हैं, four x minus x equal to fifty four, three x equal to fifty four, x equal to fifty four upon three, three one ज़ा थ्री, और टू रह गए twenty four, eight, three eight ज़ा ट्वेंटी फोर। एक्स की वैल्यू क्या आ गई एटीन, तो फोर्टीन का जो करेक्ट ऑप्शन हमारे पास क्या आ गई सी, जो एटीन है वो सी ऑप्शन में है। इसी तरह क्वेश्चन फिफ्टीन भी यहाँ ही कर लेते हैं। Two complementary angles differ by fourteen degree, larger angle, हमने लार्जर एंगल निकालना है। तो स्टूडेंट्स अगर हमने लार्जर एंगल को एक्स मान लेते हैं, ठीक है ना, एक्स डिग्री मान लिया, तो जो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल कौन से होते हैं जिनका आपस में ऐड करके नाइन्टी आते हैं, तो अदर एंगल क्या हो जाएगा हमारा, अदर एंगल क्या हो जाएगा नाइन्टी माइनस एक्स, ठीक है। अब कहते हैं two angle differ by fourteen, तो यहाँ पर आ गया x minus ninety minus x equal to fourteen. अब x minus ninety sign change हो जाएगा plus x equal to fourteen, यहाँ पर आ गया टू एक्स और यहाँ पर फोर्टीन प्लस नाइन्टी, यहाँ माइनस नाइन्टी है, यहाँ पर प्लस नाइन्टी हो जाएगा two x equal to ninety plus fourteen one hundred four, x equal to one hundred four upon two, two seven two five ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, तो हमारा कितना आया फिफ्टी टू डिग्री आया है। तो नाइन्टी में से फिफ्टी टू लेस किए एट और फोर में से फाइव लेस किया, आ, नहीं एट में से फाइव लेस किया थ्री, तो हमारे पास फिफ्टी टू डिग्री और थर्टी एट डिग्री एंगल है, दो एंगल हैं, तो इनमें से लार्जर कौन सा है फिफ्टी टू डिग्री, ये कौन से उसमें आ रहा है ऑप्शन बी में आ रहा है। तो फिफ्टीन का करेक्ट ऑप्शन क्या है बी है। Question sixteen, the length of a rectangle is twice its breadth, its perimeter ninety six metre, length of the rectangle is, हमने लेंथ निकालनी है। तो स्टूडेंट सबसे पहले है ब्रेथ को हमने एक्स मान लिया, ठीक है, चलो लिख देती हूँ यहाँ पर कैसे, ब्रेथ इक्वल टू एक्स, क्योंकि हमने तो सिर्फ टिक करना है तो इसलिए इसको तो रफ वर्क में करना। लेंथ हमारी क्या आ गई, rectangle of twice of breadth, two x आ गई। पेरीमीटर क्या होता है, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल, ये तो आपको पता ही है क्योंकि हमने कर ही रही हैं, सिक्स क्लास में हमने किया है, टू एल प्लस बी आ गया, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं, पेरीमीटर क्या है यहाँ पर नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स लिख दिया यहाँ पर, two L L two x plus x आ गया नाइन्टी सिक्स, टू यहाँ पर आ गया थ्री एक्स आ गया, नाइन्टी सिक्स मल्टीप्लाई टू थ्री या सिक्स एक्स, तो x equal to ninety six upon six. अब ये कट जाएगा, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स वन ज़ा सिक्स, थ्री सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स। ब्रेथ हमारी आ गई सिक्सटीन, ठीक है। लेंथ क्या है टू एक्स है, तो टू इंटू सिक्सटीन हमारे पास कितना है थर्टी सिक्स।
नहीं, सिक्सटीन मल्टीप्लाई थर्टी टू आया, थर्टी टू आ गया। तो ये कौन से ऑप्शन में है? सिक्सटीन का थर्टी टू सी ऑप्शन में ही है। तो सिक्सटीन की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी? सी होगी। स्टूडेंट इसके बाद है क्वेश्चन सेवनटीन, कहते हैं कि ages of A B in the ratio of four is to three and after six year their ages will be in the ratio of eleven upon nine A's present age. तो देखो प्रेजेंट एज तो हमारे पास यही आ गई, प्रेजेंट एज ए की प्रेजेंट एज क्या होगी? प्रेजेंट एज, ठीक है, यहाँ पर आया फोर एक्स और बी की क्या होगी? थ्री एक्स, ठीक है। अब इक्वेशन बना लेते हैं यहाँ पर सीधा ही, क्योंकि आफ्टर सिक्स ईयर, सिक्स ईयर्स के बाद ए की एज होगी हमारे पास फोर एक्स प्लस सिक्स और बी की कितनी होगी? थ्री एक्स प्लस सिक्स, और इनकी रेशियो क्या है? इलेवन अपॉन नाइन। अब इनको सॉल्व करते हैं, नाइन को इससे मल्टीप्लाई करना है, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स एक्स आ गया, प्लस नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर और इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री एक्स और इलेवन सिक्स ज़ा सिक्सटी सिक्स, ठीक है। अब इनको सॉल्व करते हैं, thirty six x minus thirty three x sixty six, यहाँ पर प्लस है माइनस फिफ्टी फोर हो गया, थर्टी सिक्स में से थर्टी थ्री लेस किया तो थ्री एक्स आ गया, और सिक्सटी सिक्स में से हमने फिफ्टी फोर लेस किया तो हमारे पास आ गया twelve x equal to twelve upon three, three four ज़ा ट्वेल्व। अब हमारे पास एक्स की वैल्यू फोर आ गई, हमने किसकी वैल्यू एज निकालनी है? ए की। ए की एज क्या थी? फोर एक्स थी और फोर एक्स की वैल्यू क्या आ गई? फोर, तो हमारे पास आया सिक्सटीन, सिक्सटीन ईयर्स। एज की ए की एज क्या आ गई? सिक्सटीन ईयर्स। तो ये सेवनटीन का जो है बी ऑप्शन करेक्ट है, क्योंकि जो हमारा आंसर आया वो बी ऑप्शन का है। Part C eighteen fill in the blanks. Student जो Part -1 है minus two A square B, ये एक सिंगल टर्म है, तो सिंगल टर्म को हम क्या बोलते हैं? Monomial, M O N O M I A L. अब A square minus two B square, तो ये क्या बन गया? टू टर्म्स हैं, तो ये क्या बन गया? Binomial, B I N O M I A L. अब ये थ्री टर्म्स हैं, वन टू थ्री, तो bi means two, tri means, tri means क्या हो गया? थ्री हो गया, तो इसको बोलेंगे ट्राइनोमियल, ठीक है। अब in minus five A B the coefficient of A, A is, A को निकाल दें तो कितना रह जाएगा? माइनस फाइव बी, तो इसका कोफिशिएंट क्या हो गया? Minus five B. In x square plus two x minus five the dash term is minus five. अब इसमें क्या आएगा? देखो ये तो वेरिएबल्स हो गए हमारे पास, तो ये क्या हो गया हमारे पास? कांस्टेंट, तो हम यहाँ पर लिख देंगे constant term is constant, C O N S T A N T, यहाँ पर स्पेलिंग लिखते हैं C O N S T A N T. तो कांस्टेंट टर्म कौन सी होगी हमारे पास? Minus five.
Part D nineteen, write T T for true and F for false each of the following. अब in minus x the constant term is minus one. अब स्टूडेंट ये क्या है हमारे पास, ये वेरिएबल है, तो माइनस कांस्टेंट टर्म क्या है यहाँ पर, ये कांस्टेंट टर्म माइनस वन नहीं है, ये क्या है, कोएफिशिएंट है, तो इसका हम क्या लिखेंगे, फॉल्स। ये टर्म जो है फॉल्स है। The coefficient of x in x square minus three x plus five. अब इनमें कोएफिशिएंट कौन सा होगा, माइनस ये एक्स का, तो माइनस थ्री होगा, तो यहाँ पर क्या दिया है, थ्री है, तो ये भी हमारी जो स्टेटमेंट है फॉल्स है। अब five x minus seven minus three x minus five equal to two x minus twelve. तो स्टूडेंट इसका जो आंसर है वो इसके इक्वल है कि नहीं है, ये हमें निकालना पड़ेगा। हम लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करते हैं, ये सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पर five x minus seven minus का साइन है तो साइन चेंज हो जाएगा अंदर, ठीक है। अब ये फाइव एक्स और इनको एक साथ कर लिया, minus three x mine sorry minus seven plus five कर लिया। यहाँ पर फाइव में से थ्री गया, टू एक्स आ गया, और यहाँ पर कितना आया, सेवन में से फाइव लेस गया, टू आया, क्योंकि माइनस प्लस माइनस करेंगे साइन माइनस का आएगा तो यहाँ पर माइनस टू आया, तो it not equal to two x minus twelve. तो ये स्टेटमेंट हमारी जो है फॉल्स है। अब स्टूडेंट जो क्वेश्चन फोर है वही सेम है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ये वाला आंसर आएगा, तो इसको मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। थ्री थ्री ज़ा नाइन एक्स की पावर टू, ठीक है, थ्री एक्स को पहले इससे करेंगे, अब माइनस का साइन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एक्स वाई, अब इसको कर लेते हैं plus fifteen x y minus twenty five y की पावर टू, ये दोनों कट गया तो हमारे पास क्या आएगा, nine x square minus twenty five y square. तो राइट हैंड साइड में भी सेम है, तो ये ये हमारा जो आंसर क्या है इक्वल आ गया, तो ये हमारी स्टेटमेंट क्या होगी, ट्रू आ गई, ठीक है। और पार्ट फिफ्थ में क्या है, ए की पावर टू दी है, बी की power one upon two, then the value of A B, A square plus B square, ये निकालना है हमने। ये हमारे पास स्टेटमेंट है, हमने वैल्यू पुट करते हैं, ए की वैल्यू जो है वो टू है, बी की वैल्यू क्या है वन अपॉन टू, अब ब्रैकेट में ए की वैल्यू क्या है टू की पावर टू प्लस बी की वैल्यू क्या है वन अपॉन टू की पावर टू। अब ये तो आपस में कट गया, ठीक है, यहाँ पर वन रह गया, टू टू ज़ा four plus one upon four. अब इनका एलसीएम लिया, फोर आया, फोर फोर ज़ा sixteen plus one seventeen upon four. अब ये इसका फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं, सेवनटीन को फोर से किया डिवाइड, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन तो वन, तो हमारे पास क्या आया फोर वन अपॉन फोर, तो equal to four one upon four. Left hand side is equal to right hand side, तो ये स्टेटमेंट भी जो हमारी क्या है ट्रू है, ठीक है। स्टूडेंट जो फर्स्ट सेकंड थर्ड ये तीनों फॉल्स हैं, फोर्थ एंड फिफ्थ ट्रू है।
स्टूडेंट्स, हमने टेस्ट पेपर सेवन के भी सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। स्टूडेंट, इसके साथ हमारा chapter seven linear equation in one variable finish हो गया है और हमने हर, हर एक्सरसाइज को सॉल्व कर लिया है। स्टूडेंट, इन सब का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर डिस्क्रिप्शन में नहीं मिल रहा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं। स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.